दोस्तों आज हम रिव्यू करेंगे 1973 में रिलीज हुई एक एक्षन थ्रिलर मुवी का जिसका नाम है जोशीला और इस मुवी की लीडिंग कास्ट में मौजूद हैं देवनंद, हेमा मालिनी, राखी कुलजार, परान, बिंदू, मनमोहन कृषना, पद्मा खन्ना, एके हंगल, सुधीर, रुपेश कुमार और इफ्तिखार इसके इलावा इस फिल्म को डारेक किया है यश्चोपडा ने और इस फिल्म के वेडियूसर है गुलशन राए अब बात करें इस फिल्म की कहानी के बारे में तो इस कहानी की शुरुवात होती है शालिनी नाम की एक खुबसूरत पोईटेस से जो जेलर यानी मनमोहन कृष्णा की बेटी है और शालिनी के सक्रदार में हमें हेमा माली ने दिखाई देंगी और फिर कहानी अपना असल लुख तब लेती है जब शालिनी की मुलाकात होती है जेल के एक कैदी अमर यानी देव अनन से जो खुद भी एक पोईट है और फिर शेरो शायरियों से भरी मुलाकातें इन दोनों के बीच की करीबी बढ़ा देती हैं जिसकी वज़ा से अमर और शालिनी एक दूसरे को चाहने लग जाते हैं मगर असल कहानी तो तब खुलती है जब अमर की जिन्दगी की दास्तान हमारे सामने आती है जहां बहुत से एहम किरदार और पहलू आपके सामने आएंगे जिन्हें जानने के लिए आप लोग ये फिल्म देख सकते हैं अब बात करें इस फिल्म की डारेक्शन के बारे में तो डारेक्टर यस चोपडा की काबलियत से तो हम सब वाकिफी हैं और इस फिल्म में भी उनका कॉंसेप्ट और आइडिया बहत किलियर था जिसकी वज़ा से स्टोरी ओडियंस तक बहुती अच्छे से प्रेजन्ट और डिलेवर होती नजार आई और स्क्रीम प्ले राइडिंग के हवाले से देखें तो फिल्म का फस्ट हाफ स्टोरी और करेक्टर्स बिल्डप में थोड़ा ज़्यादा वक्त ले ले लेता है जिसके इलावा फिल्म में हमें काफी शानदार शायराना डायलॉक्स और पंच लाइनर्स भी सुनने को मिलते हैं जो इस फिल्म का एक प्लस पॉइंट साबित होते हैं और बात करें म्यूजिक की तो फिल्म का म्यूजिक भी बढ़िया है जहां इस फिल्म के तकरीबन सारे गाने ही काफी अच्छे हैं खास तोर पे सौंग दिल में जो बाते हैं तो अपने वक्त का काफी मशूर गाने हैं जिसे आज भी लोग बहुत शौक से सुनते हैं अब बात करें एक्टिंग पर्फॉर्मेसिस की तो फिल्म के लीड एक्टर देव अनंद का मैथर्ड एक्टिंग के मामले में स्किल एक अलग ही लेविल पे है और इस फिल्म में भी उन्होंने अपने किरदार को बहुत रियलिस्टिक अंदाज में निभाया और काबले तारीफ काम किया इसके इलावा हेमा मालीनी की बात करें तो उन्होंने भी हमेशा की तरह बहुत शांदार काम किया और वो काफी खुबसूरत भी नज़र आई और बात करें परान की तो उन्होंने भी एक अच्छा करेक्टर रोल निभाया और हमेशा की तरह टॉप क्लास पर्फॉर्मेस दी इसके इलावा राखी गुलजार और इफ्तिखार समेथ फिल्म की बाकी कास ने भी अपने अपने रोल्स में काफी अच्छा काम किया है ओवरॉल देखा जाये तो जोशीला एक मस्ट वाच मुवी है जिसमें इंट्रेस्टिंग स्टोरी प्लॉट के साथ साथ आपको कमाल की एक्टिंग पर्फॉर्मेस भी देखने को मिलेंगी तो दोस्तों जोशीला मुवी मैं आप सब को रेकमेंड करूंगा आप सब भी इस शानदार मुवी को जरूर देखिएगा और अगर आप देव अनंद को पसंद करते हैं तो ये मुवी आपको बहुत पसंद आएगी